नमस्कार दोस्तों अमारी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों यह है फ्राटा फैन और इसकी की हमने चैन वाइंडिंग 2800C RPM में और दोस्तों आज की सी वीडियो में हम आपको बताएंगे इसके connection जिया दोस्तों अगर आपने इसका वाइंडिंग वाला पार्ट नहीं देखा है तो वीडियो के description में लिंक है वहाँ से आप इसका वाइंडिंग वाला पार्ट देख सकते हैं तो फिर चलिए ี่ 4 सेट निखले हैं एक इनर एक आउटर यह हैं तोस्तों यह तार आप देख रहे हैं यह नीचे वाला एक तार उपर वाला ये नीचे वाला inner है उपर वाला outer है ये जो हमने पहला वाला set डाला था सबसे शुरू में उनके दो तार है जो पहली coil डाले दी set की उसका inner तार ये है और set की अंतिम क्यालती उसका outer ये है ठीक है तो इस एक set के दो तार है ठीक है इस तरह से चार set इंस्टोल है set 1, set 2, set 3, set 4 ठीक है 6-6 coil के चाहिए कितने भी coil के हो set अगर चार set डलते हैं तो connection single face के same होंगे तो देख लीजी ये process देखिए पहला जो inner तार है जो पहले set का है पहले same start कर रहे हैं ठीक है तो ये पहला तार जो है पहले set का इसको हम skip कर देते हैं अब इसका outer पकड़ते हैं पहले का outer पहले का outer हमने लिया और जो दूसरा set है उसके दोनों तार skip करेंगे पहले का outer लिया और तीसरे set के outer से जोड़ना है ठीक है तीसरे के जो कि जस्ट उसके सामने होता है, बिल्कुल सामने होता है, पहले के सामने तीसरा रहेगा, और दूसरे के सामने चोथा रहेगा, ये चीज़ आप धान रखें, ठीक है, तो बहुती इजी है, आप स्लीव ले लीजिए, और तार पे अपने पे चड़ा लीजिए, जिन जिन को कनेक्ट करना है आउटर आउटर तार को पहले का आउटर हमने लिया और तीसरे का आउटर खिक है इन दोनों को आपस में जोड़ देना है और कनेक्शन अच्छे से कीजिए ताकि कोई दिक्कत नहाए यह एलिमुनिय में मैंने रिवाइट किया है कोपर में भी आप सेम तरीके से रिवाइट कर सकते हैं सेम डेटा के साथ और कनेक्शन में आप डबल सिलीव भी लगा सकते हैं मैं सिंगल लगा रहा हूं ठीक है आपकी मर्जी है ठीक है यह हो गया हमारा connection ठीक है तो पहले set और तीसरे set का connection हो गया है अब उसके inner inner तार बचीएगे पहले का inner और तीसरे का inner ठीक है अब इन दोनों को हम skip करते हैं आप motor को हम घुमा लेते हैं ठीक है और अब connection देते हैं हम दूसरे का चोथे के साथ तो भई आउटर आउटर ता जुड़ेगा ठीक है दूसरे का आउटर चोथे के आउटर के साथ बिल्कुल सिंपल भई एक से तीन बनता है ठीक है पतारों पच्छे से जुड़े दोस्तो इस मोटर की वाइंडिंग बहुत ही सिंपल हुई है सिंपल तरीके से लेकिन देखने में थोड़ी सी आपको कठिन लगी होगी जब आप इसको रिवाइंड करेंगी तो बस आपको पिच का ध्यान रखना है मोटर खुद बखुद रिवाइंड होती चली जाएगी ठीक है तो दो कनेक्शन दो जोड़ हमारे बन गए है और दोस्तो अब हमारे पास टोटल चार तार बचे है इनर इनर ठीक है तो आप किसी को भी रनिंग बना सकते हैं किसी को भी स्टार्टिंग बना सकते हैं ठीक है तो हमारी जो फरस्ट वाला था जो मैंने की बताया जो हमारा पहला वाला है पहला कोईल है ठीक है पहला जो के तीसरे एक साथ कनेक्ट है उन में हम रेड तार लगा देंगे उसको रनिंग बना देंगे तो यहां पिसलियों हम डाल लेते हैं तारों में तो अब हम रणिंग में रैड तार का यूज करेंगे आप चाहे जिसको स्टार्टिंग बना सकते हो क्यों कि समान क्वाइल है समान टरन है सभी टरन सेम है बराबर टरन है और बराबर क्वाइल साइज बराबर गेज है तो आप जिस बराबर गुमेगी चाहिए किसी को भी रनिंग स्टार्टिंग आप बना सकते हो दोनों सेट बराबर ही चलेगी ठीक है ठीक है दोस्तो प्रेम ने लाल तार लगा दिया है जो पहले सेट की इनर तार थी उस पर अब हम दूसरे को स्कीप करके तीसरे वाली को पकड़ते हैं इस पर भी हम लाल तार लगा देते हैं तार को अच्छे से ही जोड़ना है ठीक है वो इस पर सिलिव चड़ा देना है तो यह हो गए हमारे दो रेट तार इसको हम रनिंग बना दिया है ठीक है अब दो तार अमारे बस ते हैं इसको हम स्टार्ट पना देंगे तो दोनों में हम जोड देते हैं दोस्टों देखिए हमने दो बलैक तार जोड़ दीए हैं दो लाल तार जोड़ दीए है ठीक है पहले और तीसरे के इनर तार में हमने लाल जोड़े हैं और दूसरे और चोथे के इनर तार में हमने ब्लैक जोड़े हैं तो यह रनिंग के बन गए दो तार यह दो स्टार्टिंग के बन गए अब इसमें से कनेक्शन करने के लिए सेम तरीके से करेंगे एक एक कोई रनिंग स्टार्टिंग को लेकि common बना लेंगी ब्लैक में कैपिस्टर लगेगा और रेड में बी कैपिस्टर लगेगा और यहां पर current दिया जाएगा फिर common और red में current दिया जाएगा ठीक है दोस्तों अब इसको जलदी से हम धागा बार देते हैं किसी भी तरफ ले आईए, जहांब कमन करें, ठीक है, हम इसको ऐसे सेट करेंगे, और सबसे पहले हम बीच में धागा लगाएंगे, और एक चीज और दोस्तों, यहां पे आप पेपर लगा सकते हैं, सेट के बीच में, ठीक है, धागा मानने से पहले, क्योंकि कई बार क्या होती है, कि कोपर वाइर से आप रिवाइट करते हैं, तो वो हीट बहुत ज़्यादा होती है, कोपर वाइर और आपस में टाच होने का खतरा जादा रहता है, aluminium में भी आप लगा सकते हैं मैंने aluminium में यहां पर rewind किया है तो आप set-wise का अगस लगा सकते हैं कि एक set दूसरे से touch ना हो डोस्तो तो अब चल्दी से इस पेमे थागा मार देता हूँ अच्छे से मार ना है दोस्तो देखें अच्छे से तारों को दबा दीजिए ठीक है अच्छे से ताकि ये खिचे नहीं तो दोस्तो आज के अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तो वो दोस्तों में शेयर कीजिए ठीक है फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ जैहिंज जैवारत जैहिंज जैवारत